नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय GROUNDMEDIA देख रहे हैं। लगातार GROUNDMEDIA किसी न किसी खास कार्यक्रम में हम मुलाकात करवा रहे हैं। कोई खास कार्यक्रम होता तो आज हमारी टीम जींद का गांव निडानी है। पूरे देश के अंदर निडानी गांव प्रसिद्ध है क्योंकि खेलों का जो क्षेत्र की जो हम बात करते हैं, निडानी एक ऐसा गांव है, यहाँ से सैकड़ों हर वर्ष सैकड़ों जो युवा हैं, लड़के लड़कियां यहाँ से निकलते हैं, फौज पुलिस की में भी लगते हैं। और ज़्यादातर खेलों की जहाँ हम बात करते हैं, यहीं से पूरे हरियाणा के अंदर कहीं यदि हम नाम बोलते हैं निडानी का तो खेल गांव निडानी के नाम से जाना जाता है। भरत सिंह मेमोरियल स्कूल में आज हमारी टीम आई है तो पूछते हैं जो यहाँ के जो पदाधिकारी हैं इनसे, दो दिन जो कार्यक्रम में खेलों का आयोजन किया गया है, चीफ गेस्ट के तौर पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को बुलाया गया यहाँ पर, तो पूछते हैं। सर सबसे पहले तो अच्छा कोई नहीं जी सर, डायरेक्टर हमारे साथ।
इनसे इनसे पूछ लो, इन हाँ इनसे पूछो, मैं बोलूँगा इनसे पूछो।
सर सबसे पहले तो GROUNDMEDIA में आपका स्वागत है।
थैंक यू जी।
सर क्या कार्यक्रम है कल जो दो दिन का खेलों का जो आयोजन किया गया है, कुश्ती का रहेगा या अन्य जो खे-, खेल है या सम्मान समारोह है, किस तरह का कार्यक्रम रहेगा सर दो दिन?
ये जो दो दिन का कार्यक्रम रखा है ये 22 और 23 तारीख को रखा है।
जी। जी।
इसमें ये वार्षिक खेल उत्सव करवाए जाते हैं खेल स्कूल की तरफ से, संस्था की तरफ से।
हम्म, हम्म। जी।
और इसमें जाट सभा जो चंडीगढ़ है, जिसके chairman Shri doctor M S Malik हैं, वो जाट सभा और स्कूल दोनों मिलकर ये प्रोग्राम करवा रहे हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म।
इसमें हर साल ये करवाया जाता है। इस वर्ष जो है कुश्ती है, कबड्डी है, बास्केटबॉल है, एथलेटिक्स है और हॉकी, ये गेम अब की बार करवा रहे हैं। ये जहाँ पर हम खड़े हैं यहाँ पर कुश्ती का आयोजन होना है।
जी।
इस कुश्ती के आयोजन में 48 वजन इस पर बार लिए गए हुए हैं। उसमें लड़कियां भी हैं, लड़के भी हैं, जूनियर भी, सीनियर भी और ग्रीको रोमन, ग्रीको रोमन के भी खिलाड़ी इसमें भाग लेंगे।
बिल्कुल।
इसके अतिरिक्त 35 टीमें हॉकी की आई हुई हैं, जिनका मैचेस हमने शुरू कर दिए गए हैं और ये भी, ये भी, अ, प्रोग्राम चलने लग रहा है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
20 बास्केटबॉल की टीमें आई हुई हैं, उनका भी, अ, ये मैचेस होंगे।
जी।
कबड्डी की भी 35 के लगभग टीमें एंट्री आ चुकी है, उनका भी आयोजन इन दो दिनों के अंदर होगा। और इसका विशेष जो, अ, समापन समारोह होना है, इसमें माननीय मुख्यमंत्री महोदय को आमंत्रित किया हुआ है।
जी।
चौधरी वीरेंद्र सिंह जी पूर्व मंत्री और सांसद जो हैं, वे भी इसकी अध्यक्षता करेंगे। रणजीत सिंह जो हमारे जेल और ऊर्जा मंत्री हैं, वे इसके मुख्यमंत्री, अ, अतिथि के रूप में आ रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म।
और इसके अतिरिक्त डीपी वत्स जो हमारे राज्यसभा के सांसद हैं, वे भी इसमें शिरकत करेंगे।
जी।
इसके अतिरिक्त अन्य गणमान्य व्यक्ति जो हैं, चाहे डायरेक्टर, डायरेक्टर स्पोर्ट्स को भी इनवाइट किया हुआ है, डीसी साहब जो प्रशासन के व्यक्ति, अ, जो प्रशासन है वो भी इसमें सहयोग पूरा कर रहा है।
बिल्कुल।
निडानी गांव से हैं, पूर्व सरपंच है दिलीप सिंह इसमें मौजूद हमारे साथ। सर, काफ़ी लंबे समय से आप सेवाएं दे रहे हैं स्कूल के माध्यम से, बच्चों के माध्यम से, पूरी कोचिंग आप भी इनको दे रहे हैं। अब की बार कहते हैं कि खेलों के अंदर कोई न कोई बदलाव होता रहता है, अब की बार किस तरह की अचीवमेंट मिलेगी बच्चों को?
हम मतलब संस्था का हमेशा उद्देश्य ये रहा है कि खेलों को न केवल यहाँ स्कूल स्कूल के बच्चे, सारा हरियाणा और देश में खेलों को बढ़ावा मिले, खेल क्रांति आई, जिससे मतलब देश समृद्ध और शक्तिशाली हो।
जी। जी। जी।
हमारे देश में खेलों का मतलब राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर अनिवार्य सूची में नहीं डालेगा, जिससे जिसके कारण मतलब खेलों का ओलंपिक, एशियाड और वर्ल्ड चैम्पियनशिप में भारत का प्रदर्शन नगण्य है।
जी। हम्म हम्म।
अगर सरकार मतलब इसकी तरफ ध्यान दे तो एक करोड़ पैंत एक अरब पैंतीस करोड़ जनसंख्या है देश की।
हम्म
अगर हम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रदर्शन देखें तो ओलंपिक में हम एक मेडल के लिए तरसते हैं।
हम्म
और जो देश समृद्ध हैं, शक्तिशाली हैं, वहाँ वो मतलब जिस तरह चाइना को ले लो, चाइना की जनसंख्या पहले नंबर पर है, लेकिन वो खेलों में भी वर्ल्ड में जब एशियाड ये वर्ल्ड चैम्पियनशिप ये ओलंपिक चाइना में हुआ तो उन्होंने सारी दुनिया को पीछे छोड़ दिया। हमारे लिए एक शर्म की बात है कि सरकार संविधान निर्माताओं ने से ये चूक हुई, खेल को अनिवार्य नहीं डाला। इस संस्था का ये उद्देश्य है कि खेलों को घर घर तक क्रांति आए, खेल हर घर हर घर खेला, हर बच्चा खेले, जिससे उनका समाज सुधरे। बुराइयों से बचाने का सबसे बढ़िया तरीका है मतलब अपराधों से बचाना, नशे से बचाना, एक शक्तिशाली बनाना, ये खेल ही संभव है। और खेलों के प्रति सरकार ध्यान नहीं दे रही। और अब इससे इस संस्था ने, अकेले संस्था ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साठ से ज़्यादा गोल्ड मेडल जो एथलेटिक्स, कुश्ती, कबड्डी, इन खेलों में जीते हैं।
बिल्कुल।
अकेले स्कूल अगर मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एशियाड में और उसमें जीत सकता है।
बिल्कुल।
अगर सरकार चाहे तो मतलब है ये देश दुनिया में भी मतलब ओलंपिक और वर्ल्ड चैम्पियनशिप में अगर केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारें इनकी तरफ ध्यान दें और खेलों को अनिवार्य सूची में डाला जाए तो मतलब देश का गौरव बढ़ेगा, देश समृद्ध होगा, ऐब खत्म होंगे।
सरपंच, बिल्कुल।
हम्म।
सरपंच साहब, यहीं से निडानी गांव से जो पहलवान निकले हैं, उन्होंने ओलंपिक भी खेला, कॉमनवेल्थ में भी खेलते हैं, तो सरकार क्यों नहीं फिर जो अपनी जिम्मेदारी को समझ रही, क्यों नहीं सुविधाएं दे रही है?
हाँ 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 हाँ
आपका कहना है कि जो खिलाड़ी होता है वो एक समाज को, राष्ट्र को मजबूत करने का कार्य करता है, लेकिन बावजूद उसके कहीं ना कहीं जो जो खेलों से जो दूर दूर रहता है वो कहीं ना कहीं क्राइम और बलात्कार, गैंगरेप जैसे जो अपराध है उनको जन्म देने का कार्य करता है।
हाँ। हाँ बिल्कुल ठीक।
खेलों में जो रुचि लेता है उसके अंदर ब्रह्मचर्य के प्रति और राष्ट्र के प्रति भावना भी उसकी मजबूत होती है।
हाँ बिल्कुल ठीक।
क्या आप मांग करते हैं सरकार से, क्यों नहीं फिर सरकार इस तरफ ध्यान दे रही?
इसका सबसे बड़ा कारण है मतलब लोगों के अंदर जागृति नहीं रही, देश गुलाम था उस टाइम।
जी। जी।
अगर इसको खेलों को अनिवार्य सूची में डाल देते तो हर जगह खेल अनिवार्य होता, स्कूल में अनिवार्य होता, कॉलेज में अनिवार्य होता, बच्चे मतलब उसको छोड़कर खेलों में होते, कोचेज की नियुक्ति होती।
जी। जी।
अब तो मतलब खेलों को एक अतिरिक्त उसमें डाल रखा है, कोई खेल विभाग नहीं है, अनिवार्य विषय नहीं है, इसके लिए बजट नहीं है, खेलों का सम्मान नहीं है। आप किसी गांव में जाओ, वहाँ पर आपको एक मतलब बाल के लिए भी बालक तरसते हैं, बच्चे तरसते हैं, तो देश कैसे आगे बढ़ेगा? इसके लिए क्रांति की ज़रूरत है। युवा जब उठेंगे तब जाकर मतलब आगे उसकी आवाज़ उठेगी। राजनीति जो हमारे पॉलिटिशियन हैं वो लोक लोकसभा में, राज्यसभा में, विधानसभा में मतलब इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं तब देश।
कल जो जैसे दो दिन खेलों का जो आयोजन जो होने जा रहा है, सम्मान समारोह समारोह भी होगा यहाँ पर, तो हर साल ये कार्यक्रम होता है ऐसे ही, तो संदेश सम, समाज को और हरियाणा को इस कार्यक्रम के माध्यम से क्या संदेश पहुंचाना चाहते हैं?
हाँ हाँ हम्म, हम्म। हर साल कार्यक्रम होता है। और इसे हाँ। हम ये संदेश पर रहना चाहते हैं कि मतलब हर एक इंसान, हर एक बाप, माँ बाप का फ़र्ज बनता है वो अपने बच्चे को पौष्टिक आहार दे, उसको खिलाड़ी बनाए, चाहे उसको मतलब उसके लिए कर्ज लेना पड़े।
जी।
अगर ज़िंदगी में सुख और स्वर्ग देखना है तो खेलों के बगैर कोई सुख नहीं है।
बिल्कुल।
अगर जिस तरह से मतलब हरियाणा सरकार ने मतलब खेल नीति है, वो पीछे खिलाड़ियों ने मतलब सारे हरियाणा में आंदोलन चलाया। सरकार ने मतलब सात सितंबर 2018 के जो ये गजट नोटिफिकेशन था उसमें खिलाड़ियों का जूनियर सब जूनियर का कैश अवार्ड बंद कर दिया था, कि जो टीम का विजेता था अंतर्राष्ट्रीय राज्य स्तर पर उसका आधा कर दिया था, एक से अधिक मेडल जीतने पर उसका वो कैश अवार्ड काट लिया था। हम, हम खिलाड़ियों ने आवाज़ उठाई तो उसके फिर मतलब उसके साथ ही मतलब वीरेंद्र वीरेंद्र सिंह ने मतलब इसके मामले में अहम भूमिका निभाई।
जी।
उन्होंने इसको मतलब हरियाणा की हाई पावर कमेटी थी उसके सामने उठाया और मुख्यमंत्री के सामने उठाया, भाई ये खिलाड़ी हैं, ये गरीब किसान मेरे वर्ग के बच्चे हैं, अगर इनको मतलब इग्नोर करेगी तो मतलब सरकार का बुरा हाल होगा और ये सरकार से नाराज़ हैं। और उन्होंने फिर मुख्यमंत्री के नोटिस में लाया, मुख्यमंत्री ने कैश अवार्ड की समस्या जो थी वो लगभग हल कर दी। लेकिन इसके साथ ही अगर खेलों को मतलब ग्रामीण स्तर पर गांव-गांव में, स्कूल स्कूल में नहीं, जब तक उसको अनिवार्य करेंगे तब तक देश उन्नति नहीं कर सकता। चाहे कुछ भी हो दुनिया मतलब आज दुनिया का किसी देश कोई प्रोग्रेसिव देख लो, वहाँ अगर आप फुटबॉल के ग्राउंड में जाओगे तो एक ग्राउंड में सौ सौ बाल पड़ी मिलेंगी, या तो बच्चे एक एक बाल के लिए तरसते हैं।
बिल्कुल।
तो इसकी ज़रूरत है, क्रांति की ज़रूरत है, जागृति की ज़रूरत है, राजनीति उठाए, मीडिया उठाए, मीडिया सबसे बड़ा स्तंभ है।
बिल्कुल।
ये जिस तरह कैश अवार्ड के बाबत में दैनिक भास्कर ने और मतलब सारी पूरी डिटेल में दी, भाई ये ये खिलाड़ियों के साथ अन्याय हो रहा है।
जी।
अगर मीडिया ये उठाए भाई खेलों के बगैर देश कभी भी तरक्की नहीं कर सकता, तो मतलब ऐसा कोई रास्ता नहीं जो देश तरक्की करेगा। कुछ भी कर लो, ना अपराध मिटे, ना नशा मुक्ति मिटे, ना गैंग ये रेप हैं ये मिटे, इनको मिटाना है तो बुराई से बचाना है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, उसको सुबह शाम गेमों में खेलेगा, उसके विचार बदलेंगे, उसमें शक्ति आएगी, उसकी भावना दूसरी होगी, देश समृद्ध होगा, शक्तिशाली होगा, सुखी होगा।
जी।
अस्पतालों की ज़रूरत नहीं, स्टेडियमों की ज़रूरत है, कोचों की ज़रूरत है, खिलाड़ियों की ज़रूरत है। अस्पतालों पर सरकार इतना पैसा लगाती है, इसी पैसे को अगर खेलों के लिए लगा दिया जाए तो बीमारों की संख्या याद ही रह जाए।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
बिल्कुल GROUNDMEDIA के दर्शकों को एक बार हम भी जो सर, पूर्व सरपंच है दिलीप सिंह ने एक पूरा संदेश दिया हरियाणा वासियों को और भारतवासियों को। कहने का तात्पर्य ये है कि यदि कोई भी जो देश यदि उसको राष्ट्र को मजबूत बनना हो तो उसको खेलों की तरफ अग्रसर होना ही पड़ेगा। और हम तो हरियाणा के, हरियाणा वैसे पूरे विश्व स्तर पर अपनी पहचान बना चुका है। खेलों में कबड्डी की कुश्ती की बात करते हैं या किसी भी खेल की बात करते हैं, हरियाणा पूरे देश में सबसे ज़्यादा पहलवान देने का कार्य करता है। तो फिर अभी इन्होंने बताया कि यदि कोई खेलों में यदि भाग लेता है तो उसकी दिनचर्या भी सुबह वो जल्दी उठता है और उसके जो ताकत की यदि बात करते हैं, उसकी एनर्जी की बात करते हैं, ऊर्जा की बात करते हैं, उसमें मजबूती मिलेगी। वहीं इन्होंने बताया कि नशे की तरफ, यदि नशे को रोकना है तब भी खेलों की तरफ अग्रसर होना होगा, चाहे वो हरियाणा सरकार हो चाहे भारत सरकार हो। वहीं पर इन्होंने बताया कि गैंग रेप और यदि बलात्कार को रोकना है, ब्रह्मचर्य को यदि मजबूत बनना है तो खेलों में और खिलाड़ी तो बनना ही पड़ेगा। खिलाड़ी जो व्यक्ति होगा, जो युवा होगा, वो बलात्कार जैसे गैंग रेप जैसे जो कार्य असामाजिक जो तत्व जो कर रहे हैं उनके ऊपर भी रोक लगाने का कार्य करेगा, तभी वो उसका शरीर मजबूत होगा। यही संदेश है सरपंच साहब।
बिल्कुल संदेश है। और अब जो अब तक तो मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या एशियाड में या वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो मेडल आते हैं उसका सबसे ज़्यादा असर है उसके पेरेंट्स को, उसके अभिभावकों को, उनकी मेहनत को जाता है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
इसमें सरकार का इतना बड़ा रोल नहीं है।
बिल्कुल, माता पिता के संस्कार ही कहीं ना कहीं जिम्मेदार होती है। यदि माता पिता अपने बच्चों को संस्कार अच्छे करते हैं, उनको खेलों की तरफ अग्रसर करती है, ब्रह्मचर्य के प्रति अग्रसर करती है, तो बच्चे का निर्माण संभव है।
हाँ, वो भी और वो भी गरीब घरों के बच्चे हैं और वो माँ बाप कर्जा लेकर उनको खिलाड़ी बनाते हैं ताकि उनको रोज़गार मिल जाए और उनका पेट गुजारा हो जाए, ना कि ना कि वो ओलंपिक में मेडल जीतने के लिए।
जी। तो सरकार को भी इस तरफ ध्यान देना चाहिए। जी।
उनकी इतनी औकात नहीं है वो मेडल के लिए तैयार कर सकें, लेकिन वो तो ये सोच कर खिलाड़ी तैयार करते हैं भाई इससे तेरा घर बस जाएगा, तेरे बच्चे को रोज़गार मिल जाएगा, इसलिए करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
अगर सरकार मतलब इसमें पूरा ध्यान दे, जो दूसरे देशों का अगर खेल का बजट देखोगे तो भारत का उसके बराबर जीरो है।
हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ मतलब खिलाड़ियों के साथ साथ उनके जो आश्रित हैं, डिपेंडेंट हैं, जो उन पर माँ बाप निर्भर करते हैं, उनको भी सरकार खर्चा देती है।
हम्म। तो सरकार की तरफ से आपने भी का, काफ़ी लंबा जैसे समय हो गया है, खिलाड़ियों के बीच रहते हैं आप, प्रैक्टिस वगैरह भी करवाते हैं, इनका नेतृत्व भी संभालते हैं। तो प्रकार जो प्रशासन है या हरियाणा सरकार की तरफ से, इससे पहले कांग्रेस का राज भी रहा, चौटाला सरकार भी रही थी या बीजेपी सरकार भी है, उनकी तरफ से क्या आश्वासन मिलता है फिर?
उनकी तरफ से फिलहाल मतलब सरकार मतलब कोई भी, चाहे केंद्रीय सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, चाहे मतलब देश स्वतंत्र हुआ तब से हो, किसी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने इस चीज़ की तरफ ध्यान नहीं दिया हुआ खेलों को अनिवार्य सूची में डाला जाए।
हम्म। हम्म। हम्म
अनिवार्य सूची में डालने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ता है और उसके लिए बहुत बड़ा बजट होता है।
हम्म हम्म
लेकिन ऐसी कोई मतलब संसद जैसे केंद्र सरकार है वो भारतीय संविधान में संशोधन करे, खेलों को अनिवार्य सूची में डाले, खेलों को खुशी मिलेगी, खिलाड़ियों को खुशी मिलेगी, समृद्धि मिलेगी, ऐब खत्म होंगे, देश तरक्की करेगा, अस्पतालों की जरूरत नहीं रहेगी।
अगर मतलब सरकार खिलाड़ी बढ़ावा देगी तो जहाँ अरबों रुपए खरबों रुपए जहाँ खेलों के उसके इसके अस्पतालों पर लगते हैं ना, उससे तो मतलब फिफ्टी परसेंट मतलब ख़त्म हो जाएंगे, बीमारी ही नहीं रहेगी।
बिल्कुल। हम्म हम्म। जी।
लेकिन सरकार जब तक ये चीज़ अनिवार्य नहीं करेगी, देश कोई कुछ कर लो, कल मतलब कल्पना नहीं हो सकती भाई समृद्ध और शक्तिशाली हो जाएगा। विश्व का नंबर एक बनना है, दो बनना है, तो खेलों को अहम स्थान देना होगा।
चलिए बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद GROUNDMEDIA से बात करने के लिए।
Thank you very much.
युवा नेता भी हमारे साथ आनंद सिंह लाठर, आप भी काफ़ी समय से संस्था के साथ जुड़े हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे दो दिन का जो खेल आयोजन किया जा रहा है गांव निडानी के अंदर, क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, 22 और 23 तारीख को जो खेल स्कूल निडानी में खेलों का जो मेला लगेगा, उसके लिए डॉक्टर महेंद्र सिंह मलिक जो प्रदेश के पूर्व डीजीपी हैं और संस्था के संरक्षक हैं, श्रीमती कृष्णा मलिक जी जो चेयरपर्सन है संस्था की, उनके दिशा निर्देश पर इस कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर लगातार हमारे खेल स्कूल निडानी के जो पूरी देखरेख कर रहे हैं चौधरी दिलीप सिंह मलिक जी, सचिव हैं हमारे चौधरी रणजीत सिंह शोरान जी, डिप्टी डायरेक्टर हमारे खेल विभाग के हैं जो सुखबीर सिंह पंगाल जी, वो लगातार तैयारियों में जुटे हुए हैं और पूरी तैयारियां लगभग हमारी पूरी होने को हैं और बहुत बड़ा आयोजन खेल स्कूल निडानी द्वारा किया जाएगा और बाहर से पूरे प्रदेश के हर कोने-कोने से खिलाड़ी आकर अपना जोहर दिखाने का काम करेंगे और खिलाड़ियों को जो इंटरनेशनल स्तर की जो सुविधाएं हैं वो खेल स्कूल निडानी लगातार देने का काम पहले भी कर रहा है और इन इस जो दो दिन के आयोजन में इसमें भी पूरे प्रदेश के जो खिलाड़ी आएंगे उनको इंटरनेशनल स्तर की सारी सुविधाएं खेल स्कूल निडानी द्वारा दी जाएंगी।
जी।
उस इसके लिए पूरे इलाके से लोगों में भारी उत्साह और खुशी का माहौल है और लोग खेलों के प्रति पूरी तरह जागरूक ये खेल स्कूल निडानी के द्वारा किए जाते हैं। इसलिए जो ये खेल का आयोजन इसमें होगा वो सभी खेल जो शामिल किए गए हैं वो ग्रामीण आंचल में रहने वाले युवाओं को एक जागृति पैदा करने के लिए हैं और वो सभी ग्रामीण आंचल में बैठे युवा हैं जो उनके द्वारा ही खेले जाएंगे और ये जो खेल प्रतियोगिता होगी इससे खिलाड़ियों को, युवाओं को और ज़्यादा प्रोत्साहन मिलने का काम किया जाएगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। तो 22 और 23 नवंबर को निडानी का जो चौधरी भरत सिंह मेमोरियल जो स्कूल है, इसमें जो कार्यक्रम खेलों का आयोजन जो किया गया, तमाम हरियाणा वासियों को GROUNDMEDIA की तरफ से भी एक संदेश और एक अपील है कि जो खेलों को अपनी तरफ यदि खेलों में जो इंटरेस्ट लेता है वो जो युवा है वो नशे से दूर रहेगा और ब्रह्मचर्य की जहां हम बात करते हैं, जो ब्रह्मचर्य में इंटरेस्ट जो लेता है, जो जो भी युवा, उसको खेले में खेलों में आना ही पड़ेगा अपनी दिनचर्या को मजबूत करने के लिए। यदि अपने राष्ट्र को जब मजबूत करना चाहता है तो खेलों में यदि वो ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी लेता है तब जाकर के कोई देश वो राष्ट्र वो मजबूत बनता है। तो दो दिन का जो खेलों का कार्यक्रम है यहाँ करवाया जा रहा है। महेंद्र सिंह मलिक है डीजीपी, पूर्व डीजीपी। तो आप यदि किसी को भी यदि खेल देखने हैं, जानकारी लेनी है किसी भी प्रकार की, यदि अपनी दिनचर्या के बारे में किसी कुश्ती को लेकर के या किसी भी खेल को लेकर के, तो यहाँ पर एक से एक कोच आपको मिलेंगे। तो आप यदि चाहते हैं यहाँ आना तो आप आ सकते हैं। डायरेक्टर साहब से एक बार फिर पूछना चाहते हैं, सर किस तरह का जैसे हरियाणा के तमाम जैसे खिलाड़ी आएंगे यहाँ पर, कुश्ती के भी अलग अलग, क्या जानकारी जुटाने के लिए यदि कोई युवा यहाँ पर आता है तो उसको जानकारियाँ मिलेंगी यहाँ पर?
सभी कुछ मिलेगा।
जी।
यहाँ पर जो सुविधाएं तैयार की हुई हैं, चाहे वो कुश्ती की हों, कबड्डी की हों, एथलेटिक्स की हों, हॉकी, सभी गेम्स बहुत अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हिसाब से बनाए हुए हैं।
जी।
वो सुविधा है यहाँ पे।
बिल्कुल।
तो दूर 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 के क्षेत्रों से भी यहाँ पर आके बच्चे रहते हैं, हॉस्टल्स की सुविधाएं हैं और अच्छा अपना प्रतिभा निखारते हैं यहाँ पर आकर। क्वालिफाइड कोचेस हर गेम में लगाए हुए हैं और उनके माध्यम से जो सीखते हैं, उसके बाद जैसा कि दिलीप सिंह ने बताया कि यहाँ से सैकड़ों अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी निकलते हैं।
जी। बिल्कुल। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो GROUNDMEDIA फिर ऐसे कार्यक्रमों की जानकारी हम आपके सामने लेकर के आएंगे। आप बने रहिए GROUNDMEDIA के साथ। GROUNDMEDIA के लिए जींद से मैं भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए GROUNDMEDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।